Hello दोस्तों, नमस्कार। Dream Campus में आपका स्वागत है। मैं हूं shivjeetsingh। दोस्तों, साइंस एंड टेक्नोलॉजी का ये आज आखिरी लेक्चर है और जितने भी current affairs की चीज़ें थी वो मैं कवर कर चुका हूँ साइंस एंड टेक्नोलॉजी में। बस केवल साइंस एंड टेक्नोलॉजी में जो रिसेंट डेवलपमेंट हुए हैं कोरोना वायरस को लेकर के वो बच रहा है। तो अगला जो हमारा सेगमेंट शुरू हो रहा है वो कोरोना से रिलेटेड जितने भी करंट में डेवलपमेंट्स हुए हैं उसको लेकर के है। तो उसमें साइंस एंड टेक्नोलॉजी की जो भी चीज़ें बच रही हैं उसमें कंप्लीट कर दिया जाएगा, ठीक है। और उसके साथ ही जो लोग नए हैं उनको मैं बता दूं कि साइंस एंड टेक्नोलॉजी के साथ ही जो अदर टॉपिक्स हैं current affairs के वो सब सारे कवर हो चुके हैं और उनका पीडीएफ भी हम टेलीग्राम चैनल पे अपने अपलोड कर चुके हैं। और अगर आप नए हैं तो आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। उसके साथ ही अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए, क्योंकि ये जो current affairs की पूरी सीरीज है ये बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है आप लोगों के लिए, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अगर आप यूपी का मेंस लिखने जा रहे हैं तो। तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। आज का जो हमारा पहला टॉपिक है वो है जेनेटिकली मॉडिफाइड सीड के बारे में। दोस्तों ये एक तरह से देख लीजिए ना कि ये एक सदाबहार टॉपिक है। जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स या जेनेटिकली मॉडिफाइड सीड्स जो होते हैं इनका फ़ायदा क्या है, जो फार्मर्स हैं वो इसको डेवलप क्यों करना चाहते हैं या फिर उसका यूज क्यों करना चाहते हैं, और उसके साथ साथ इसके जो निगेटिव इम्पैक्ट या पॉजिटिव इम्पैक्ट्स हैं वो सब बहुत सारे बहुत सारी चीज़ें हैं जो जिसकी वजह से ये इम्पॉर्टेंट है। और यही वजह है कि कई बार ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स या genetically modified G M seeds ये सब के बारे में पूछा जा चुका है। ओके, तो इसका जो कंटेक्स्ट है दोस्तों, कंटेक्स्ट ये है कि एक सेटकरी संगठन है महाराष्ट्र का, इन्होंने कुछ ऐसे सीड्स का विरोध किया है जो कि अनप्रूव्ड हैं लेकिन वो जेनेटिकली मॉडिफाइड हैं, ठीक है। जेनेटिकली मॉडिफाइड हैं लेकिन वो गवर्नमेंट के द्वारा अनप्रूव्ड हैं, गवर्नमेंट उसको प्रूव नहीं की है और वहाँ पे वहाँ के जो फार्मर्स हैं इसका यूज कर रहे हैं, इसी के इसी का वो विरोध कर रहे हैं। तो ये कंटेक्स्ट है, लेकिन कंटेक्स्ट में आप इसको इंट्रो में ज़रूर लिख सकते हैं, लेकिन इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ नहीं है, कंटेक्स्ट में आप कुछ भी लिख सकते हैं। ओके, उसके बाद आप अगर देखिए सेटकरी के संगठन के बारे में अगर आप जानना चाहें तो ये एक सपोर्टर है, मतलब इस तरह से एक समझ समझ, समझ लीजिए कि एक तरह का ये एक संगठन है जो कि जीएम सीड्स को ये जीएम सीड्स को प्रमोट करने की बात करता है। और इसका जो मुख्य उद्देश्य है वो ये चाहता है कि जितने भी फार्मर्स हैं उनको मार्केट और टेक्नोलॉजी दोनों का एक्सेस पर्याप्त मात्रा में हो, ठीक है। तो ये तो कंटेक्स्ट हो गया। अभी हम जो बेसिक चीज़ है वो मैं बात कर लेता हूँ। दोस्तों बार बार आप लोग ये कहते हैं कि सर स्टैटिक पढ़ें कि ना पढ़ें, ये भी एक स्टैटिक का ही पोर्शन है, करंट में तो बस केवल कंटेक्स्ट है थोड़ा सा। ओके, देखिए, जो लोग बायो ग्रुप से नहीं हैं उनको जेनेटिकली मॉडिफाइड जो क्रॉप्स होते हैं या जो सीड्स होते हैं उनको समझने में हो सकता है थोड़ी दिक्कत हो, तो उनको मैं आसान भाषा में ये बता दूं कि जो जीएम सीड्स या जीएम क्रॉप्स होते हैं, देखिए हर कोई भी इंडिविजुअल हो, प्लांट हो या कोई एनिमल हो, वो आ, उसका जो फॉर्मेशन होता है वो डीएनए से होता है जिसमें जीन्स होते हैं, ठीक है। एक जीन जो है एक कैरेक्टर के लिए जिम्मेदार होता है। हालांकि ये ऐसा कहना ठीक नहीं है क्योंकि कई बार जो है पॉलीप्लॉइडी टाइप का भी चीज़ चीज़ें देखी जाती हैं जहाँ पे एक जीन कई काम करते हैं, ठीक है, या फिर कई काम जो है मिल करके कई जीन मिल करके एक काम करते हैं। कुल मिला के ये समझ लीजिए कि जो कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स होता है किसी भी इंडिविजुअल का, चाहे वो प्लांट हो चाहे एनिमल हो, वो उसके डीएनए में प्रेजेंट जीन की वजह से ही होता है, ठीक है। तो ऐसे समय में जेनेटिकली मॉडिफाइड सीड्स क्या होते हैं कि किसी भी इंडिविजुअल को उसका जो जीन का पैटर्न है उसको चेंज करें या फिर उसमें कोई फॉरेन एलियन जीन ले आकर के ऐड कर दें तो वो मॉडिफाइड हो गया। मतलब उसका जो जीन है जो रेगुलर था उसका जीन मतलब जीन मतलब कि पहले से जो जीन था उसका वो मॉडिफाई कर दिया गया। कैसे कि उसमें बाहर से कोई जीन ले आकर के हम इंजर्ट कर दिए जेनेटिकल जेनेटिक इंजीनियरिंग के थ्रू, ठीक है। तो उसका जो जीन सीक्वेंस है, उसका जो जीन पैटर्न है, जीन नंबर है, वो क्या हो गया, मॉडिफाइड हो गया। ओके, तो ये जो प्रोसेस होता है इससे जो सीड प्रोड्यूस होता है उसको हम जेनेटिकली मॉडिफाइड सीड बोलते हैं। ओके, तो इसमें दो चीज़ें हो सकती हैं, या तो कि एक ही मान लीजिए कि उसी स्पीसीज का जीन हम डालें तो इसको हम इंट्रा स्पेसिफिक बोलते हैं, या फिर हम अलग जीनस का लेके आए। देखिए क्या होता है कि जब आप बायोलॉजी पढ़ते हैं तो उसमें एक जो क्लासिफिकेशन होता है, क्लासिफिकेशन में एक सीक्वेंस होता है, ठीक है। सबसे नीचे जो आपका होता है वो स्पीसीज होता है, उसके ऊपर आप बढ़ेंगे तो जीनस होता है। मतलब कि एक ही स्पीसीज, अगर एक ही स्पीसीज के बीच में हम जीन ट्रांसफ़र कर रहे हैं तो वो इंट्रा इंट्रा स्पेसिफिक होता है। और उसके बाद अगर हम जीनस से ट्रांसफ़र करते हैं, किसी अदर जीन से, जीनस से ले आकर के जीन को ऐड करते हैं तो उसको हम इंट्रा इंटर जीनस बोलते हैं, ठीक है। तो ये तो बात हो गई कि इसका जो प्रोसेस होता है वो क्या होता है। ओके, देखिए conventional plant breeding involves crossing species of the same genus to provide a offspring with a desired trait of both parents. क्या होता है कि जैसे मान लीजिए कि आ, कोई मक्के का प्लांट है और उसमें हम कुछ सुधार चाहते हैं और हमने ये पाया कि कोई और एक ऐसा मक्के की वैरायटी है जिसमें जो जो कैरेक्टर हम चाह रहे हैं वो कैरेक्टर उस मक्के में है, तो हम सिंपली क्या करेंगे कि उस मक्के का जीन ले आकर के जहाँ पे जिस वैरायटी में हम उसको इंजर्ट करना चाहते हैं हम उसको इंजर्ट कर देंगे। तो ये लगभग क्रॉस पॉलिनेशन से या फिर इस तरह से जो नेचुरल विधि होती है उससे कर दिया जाता है। लेकिन कभी कभी ऐसा होता है कि उनके बीच में जो क्रॉस पॉलिनेशन होता है वो संभव नहीं होता है, तो ऐसे समय में हम उसको जेनेटिकली मॉडिफाइड करते हैं जेनेटिक इंजीनियरिंग के थ्रू। ओके, अब जो जेनेटिक मॉडिफिकेशन होता है, जो जीएम क्रॉप्स या जीएम सीड्स होते हैं, वो ज़्यादातर जेनेटिक इंजीनियरिंग के थ्रू ही किए जाते हैं। Okay, genetic modification aims to transcend the genus barrier by introducing alien gene in the seed to get the desired effect. मान लीजिए कि कोई धान का है, उसमें हम सूखा से लड़ने के लिए कोई हम ट्रेट डेवलप करना चाहते हैं, या वाटर लॉगिंग से लड़ने के लिए हम समझ उसका जो समाधान करना चाहते हैं, तो ऐसे में जो डिजायर्ड जीन होगा वो जहाँ पे हमको मिलता है हम उसको ले आकर के अपने डिजायर्ड प्लांट में डाल देते हैं। Okay, B T cotton is only genetically modified crop that is allowed in India. अपने यहाँ जो जी टी जी एम क्रॉप का जो आप ये समझ लीजिए कि लीगैलिटी है, उसमें अभी तक केवल जो बीटी कॉटन है हमारा उसी को अभी तक अप्रूव किया गया है कि उसको कमर्शियल लेवल पे यूज किया जा रहा है। और जीटी कॉटन में जो जीन डाला गया है, ठीक है, वो जीन कहाँ से आया है? बैसिलस थुरिनजेंसिस एक बैक्टीरिया है, इसका जीन उसमें इंट्रोड्यूस किया गया है। दोस्तों जो ये जेनेटिकली मॉडिफाइड हमारा बीटी कॉटन है, इसका इसकी परेशानी ये थी कि इसमें पेस्ट्स बहुत ज़्यादा लगते थे, तो ये जो बैसिलस थुरिनजेंसिस ये ये जीन जो आया, ये जीन उसमें आ, कुछ ऐसी ऐसा परिवर्तन करता है कि जब पेस्ट्स उसको खाते हैं तो जो उनका एलिमेंट्री कैनाल होता है वो बर्स्ट कर जाता है और जितने भी पेस्ट होते हैं उनकी डेथ हो जाती है। ठीक है, तो इस तरह से जो इसका बेसिक इंट्रो है वो आप इस तरह से लिख सकते हैं। अगर हम लीगल प्रोविजंस की बात देखें कि इंडिया में लीगल प्रोविजंस क्या है, तो जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रेजल कमेटी है, ये एपेक्स बॉडी है और यही अलाउ करती है या डिसअलाउ करती है किसी भी जीएम क्रॉप को रिलीज करने के लिए या उसको बैन करने के लिए। Okay, in two thousand two G E A C had allowed the commercial release of the B T cotton. More than ninety five percent of country's cotton area has since then come under the B T cotton. Okay, उसके बाद से ये बीटी कॉटन का जो हमारे यहाँ कल्टीवेशन हो रहा है वो बहुत तेज़ी से हो गया है। ओके, ये सब बातें तो हो गई कि अगर आप जो है उसका उल्लंघन करेंगे, use of unproved G M variant can attract jail term of five years and fine of one lakh under the Environment Protection Act nineteen eighty six. ठीक है, तो एक ये समझ लीजिए कि आपका प्रीलिम्स का भी क्वेश्चन यहाँ पे हो सकता है कि जो जीएम क्रॉप्स होते हैं उनका जो अप्रूवल डिसअप्रूवल होता है, या फिर उस उनमें जो लीगल प्रोविजंस दिए गए हैं वो किस एक्ट के अंतर्गत दिए गए हैं, तो वो है आपका environment protection act nineteen eighty six. ठीक है, ये तो बात हो गई जनरल इंट्रो की, मतलब आप जो है इंट्रो लिखने के बाद एक जो अगला पैरा आप लिखेंगे वो क्या लिखेंगे। उसके बाद जो मेन चीज़ लिखना है वो लिखना ये है कि फार्मर्स इसका डिमांड क्यों करते हैं और इसका जो इम्प्लीकेशन है, ये जो इम्पैक्ट है वो क्या होगा। ठीक है, अब फार्मर्स इसका डिमांड इसलिए करते हैं कि G M seeds reduce the production cost and increase productivity. Obviously देखिए क्या है, जब भी हम जीएम क्रॉप्स यूज करेंगे तो ऑब्वियसली उसमें जो परेशानियां हैं, हम जो वैरायटी यूज कर रहे हैं उसमें जो परेशानियां हैं उसको दूर करने के लिए हम बीटी जो जीएम क्रॉप्स होगा उसको यूज करेंगे। तो जब हम जीएम क्रॉप्स यूज करेंगे तो जो हमारी कास्ट आती है वो कास्ट कम हो जाएगी, प्रोडक्टिविटी बढ़ जाएगी। उसके बाद B T cotton reduces the high cost of weeding.
वीडिंग की भी समस्या समाप्त हो जाएगी कि वीडिंग में जो आपके पैसेज लगते हैं, जो कॉस्ट लगती है वो खत्म हो जाएगा। B T brinjal reduces the use of pesticides. अब अगर जेनेटिकली पेस्टिसाइड को आप कंट्रोल कर रहे हैं, जीन में परिवर्तन करके पेस्टिसाइड्स को कंट्रोल कर रहे हैं, तो ऐसे में जो आपका पेस्टिसाइड्स का खर्चा होता है वो भी बच जाएगा। अब इशूज क्या है, ठीक है, देखिए लॉन्ग टर्म में क्या इशूज पड़ेंगे वो अभी उतना ज़्यादा उसकी स्टडी नहीं हुई है, लेकिन करंट टाइम में जो प्रॉब्लम हो सकती है वो सबसे पहले थ्रेट टू बायोडाइवर्सिटी। कैसे? देखिए हर्बिसाइड रेजिस्टेंट और पेस्टिसाइड रेजिस्टेंट इस तरह की वैरायटीज़ को हम अगर यूज करेंगे तो अगर ये ज़्यादा स्टेबल होंगे तो ये हमारा जो एक समझ लीजिए कि एक इकोसिस्टम होता है उसको ये डिसबैलेंस करेंगे। ऐसे सम, ऐसे समय में क्या होगा कि कोई भी एक प्लांट, मान लीजिए इस प्लांट को हम जेनेटिकली मॉडिफाइड किए हैं, वो क्या होगा, वो डोमिनेंट हो जाएगा और अदर जो स्पीसीज होंगे उनको वो क्या करेगा, ख़त्म कर, कर, करने लगेगा। तो ऐसी स्थिति में जो बायोडाइवर्सिटी होगी वो क्या हो जाएगी, धीरे धीरे रिड्यूस हो जाएगी, ठीक है। Cross pollination in G M crops paves the way for herbicide resistant superweeds that can further threaten the sustenance of other crops pest because of their uncontrolled growth, ठीक है, ये पॉइंट आपको समझ में आ गया होगा। G M crops because of their pest resistance characteristic could eliminate important species of the pest. समझ रहे हैं जो चीज़ मैं आपको बताया कि एक तो वो कि <clears throat> अपने आसपास के जो और स्पीसीज के प्लांट्स होंगे उनको वो बर्बाद कर देंगे क्योंकि उनके अंदर हर्बिसाइड रेजिस्टेंट है, वो उनके अंदर हर्बिसाइड को मारने की ताकत है, जीन है। और उसके साथ साथ अगर स्पीसीज को हम ख़त्म करते रहेंगे क्योंकि वो उसको खाने के बाद, जैसे हमने देखा कि बीटी कॉटन में खाने के बाद जो स्पीसीज होता है, जो पेस्ट होता है, उसकी डेथ हो जाती है। ऐसे में स्पीसीज जो डाइवर्सिटी होती है वो भी कम हो जाएगी, ठीक है। और ये सब चीज़ें जो होंगी वो क्या करेंगी, serious threat to the biodiversity, ठीक है। They can affect the food chain also. Obviously देखिए क्या है कि फूड चेन को कैसे अफेक्ट करें करेंगे, जित जैसा कि हमने बताया था कि जितनी ज़्यादा बायोडाइवर्सिटी होती है उतना ही स्ट्रांग फूड चेन होता है, उतना ही स्ट्रांग फूड वेब होता है। लेकिन धीरे धीरे अगर प्लांट का और जो आपके एनिमल्स हैं, जो जीव जंतु हैं, उनका भी स्पीसीज अगर बायोडाइवर्सिटी कम हो जाएगी तो जो फूड चेन होगा वो भी चेंज हो जाएगा। उसके बाद देखिए न्यूट्रिशियस इशू है एक न्यूट्रिशन का लेकर के, B T brinjal poses a risk to human health as its resistance to antibiotics can turn medicine ineffective and may result in the formation of new toxins and allergens, ठीक है। देखिए जो बीटी ब्रिंजल है उसमें जो चीज़ें यूज की गई हैं, जो आ, इन, आ, जो आपके जीन्स यूज किए गए हैं, स्टडी में <clears throat> ये पाया गया है कि अगर आप उस तरह के ब्रिंजल्स का प्रयोग हमेशा कर रहे हैं तो ऐसे में आपके ऊपर जो एंटीबायोटिक्स का असर होता है वो एंटीबायोटिक्स का असर नहीं होगा, एंटीबायोटिक मेडिसिन का असर आपके ऊपर नहीं होगा। तो ये मतलब इस तरह से समझ सकते हैं कि जो न्यूट्रिशियस वैल्यू होती है उनकी, वो ट्रेडिशनल जो प्लांट्स होते हैं, ट्रेडिशनल जो क्रॉप्स होते हैं, उनसे उनकी न्यूट्रिशनल न्यूट्रिशियस वैल्यू कम होती है। उसके बाद Implication for consumers and farmers, ठीक है। It is claimed that the patent law give developer of the G M crop a dangerous degree of control dominance over the food supply that result in uh, the over domination of the world food production by few companies. देखिए क्या है कि जो जेनेटिकली मॉडिफाइड सीड्स होते हैं इसमें कुछ कंपनीज होती हैं, कुछ कंपनीज मल्टीनेशनल कंपनीज हैं जो कि अपना डोमिनेंस रखती हैं, मोनोपोली रखती हैं उसके प्रोडक्शन में। ऐसे में क्या होता है, एक तो वो जीन ऐसे टर्मिनेटर जीन टाइप का, का टेक्नोलॉजी यूज करते हैं कि आप एक बार यूज कर लिए तो दोबारा उस सीड को आप यूज नहीं कर पाएंगे, आपको नया सीड खरीदना है, ठीक है। ऐसे में क्या होता है कि जब उनकी मोनोपोली हो जाती है तो वो रेट भी आ, बहुत ज़्यादा लगाते हैं और उसके साथ साथ टर्मिनेटर टेक्नोलॉजी यूज करने की वजह से क्या होता है कि हर साल उनको नए जो सीड्स होते हैं उनको खरीदने की आवश्यकता। ऐसे में दोस्तों जो वे फॉरवर्ड हो सकता है वो वे फॉरवर्ड क्या हो सकता है कि सबसे पहला वे फॉरवर्ड तो यही होगा कि किसी भी सीड को अप्रूव करने से पहले उसका इन्वायरमेंट इन्वायरमेंटल इम्पैक्ट असेसमेंट किया जाए कि इन्वायरमेंट पे क्या इम्पैक्ट पड़ेगा, उसके साथ साथ जो लॉन्ग टर्म इम्पैक्ट होगा फूड चेन पे, फूड वेब पे, उस पर क्या इम्पैक्ट पड़ेगा। इन सब चीज़ों की जांच करने के बाद ही किसी भी नए सीड को लॉन्च करने की अनुमति देना चाहिए, ठीक है। उसके बाद ensure that the unproved variety of G M seeds is not available in the market. ऐसे सीड्स को मार्केट में अवेलेबिलिटी से रोकना चाहिए जिस जो कि अनप्रूव्ड हैं, मतलब ये कि उसका प्रॉपर तरीके से स्टडी नहीं हुई है, प्रॉपर तरीके से उसका असेसमेंट नहीं हुआ है, तो ऐसे सीड्स को मार्केट में जाने से रोकना चाहिए, ठीक है। In order to curb the illegal cultivation of G M seeds the genetic engineering appraisal committee should, क्या क्या करना चाहिए उसको, collaborate with the state government and launch a nation wide investigation drive, ठीक है। मतलब कि अगर आप अनऑथराइज्ड तरीके से जीएम सीड्स का प्रोडक्शन कर रहे हैं तो इसको ट्रैक करने के लिए क्या करना चाहिए, जो हमारा अप्रेजल कमेटी है उसको स्टेट गवर्नमेंट से आ, के साथ कोलेबरेट करके एक नेशन वाइड जो नेशन वाइड इन्वेस्टिगेशन मूव होता है वो लॉन्च करना चाहिए। उसके साथ take action on threats of deliberate G M का क्रॉप प्रोडक्शन, अगर कोई इस तरह से जीएम क्रॉप का प्रोडक्शन करते हुए पाया जाता है तो उसके खिलाफ जो है जो आप ये कह सकते हैं कि जो भी स्ट्रॉन्ग एक्शन लेना चाहिए वो लेना चाहिए। उसके बाद investigate and prosecute those involve in the illegal supply of G M seeds, ठीक है। Encourage inorganic encourage organic farming, ठीक है। तो ये सब सारी चीज़ें, ये सब विधियां हैं जो कि आप लिख सकते हैं कि ये सब वे फॉरवर्ड के रूप में गवर्नमेंट कर सकती है। The government should go for commercialization of G M seeds only after the core and deep research on the long term prospects and benefit of the commercialization of G M seeds in India.
ये कॉमन कंक्लूजन है कि सारे मेजर सारे स्टेप्स लेने के बाद, पूरी तरह से एश्योर होने के बाद ही गवर्नमेंट को किसी भी जीएम सीड्स को लॉन्च करना चाहिए। ठीक है, तो ये तो बात हो गई कि जो हमारा जीएम सीड्स है उसके बारे में। अगला जो टॉपिक है दोस्तों, आज का जो टॉपिक्स है ना, आज के टॉपिक्स बहुत ही मज़ेदार हैं और रिलेवेंट हैं। ठीक है, तो ऐसे में जो है वीडियोज़ को पूरा देखिएगा और आराम से देखिए ताकि आपको सारी चीज़ें अच्छी तरीके से समझ में आ जाएँ। देखिए, स्पेस पार्टिसिपेशन, स्पेस सेक्टर में प्राइवेट पार्टिसिपेशन, देखिए जब हम स्पेस वाला सेक्शन कर रहे थे तो उसमें भी हमने बताया था कि प्राइवेट प्लेयर्स को यहाँ पे इंक्लूड करना चाहिए, इन्वॉल्व करना चाहिए, ताकि जो है और अच्छे से एक्सपर्टाइज और जो भी इनोवेशन है, टेक्नोलॉजी है, वो हमारे स्पेस सेक्टर में आ सके। और उसके साथ जो अदर फंक्शंस होते हैं, जो छोटे छोटे फंक्शंस हैं वो प्राइवेट कंपनीज करें और जो मेजर फंक्शंस होते हैं वो इसरो करे। ठीक है, इससे क्या होगी, इफिशियंसी आगे बढ़ेगी। तो जो इस टॉपिक का कंटेक्स्ट है वो यही है। हालांकि कंटेक्स्ट में जो रिसेंट में घटना घटी है, मतलब जो करंट है वो ये है कि Union Cabinet has approved the creation of Indian National Space Promotion and Authorisation Centre, मतलब in space, to provide a level level playing field for the private companies to use the Indian space structure. मतलब एक इन स्पेस अथॉरिटी बनाई जा रही है जो कि प्राइवेट प्लेयर्स जो भी इंडियन स्पेस इंफ्रास्ट्रक्चर को यूज करना चाहते हैं वो उनको गाइड करेगा, उनको फैसिलिटेट करेगा और जो भी ज़रूरी जानकारी होगी वो उसको देगा। ठीक है, this is the part of reforms aim at giving boost to the private sector participation in the entire range of space activities. ठीक है, ये उसी का है कि हम स्पेस में प्राइवेट पार्टिसिपेशन करना चाहते हैं, उसी को बढ़ाने के लिए ये मूव लिया गया है। ठीक है, तो अभी इसका जो डिटेल है उसको हम देख लेते हैं कि जो इन स्पेस है वो क्या करेगा या फिर अदर अथॉरिटीज़ जो हैं उनका क्या काम होगा और ऐसे में जो प्राइवेट पार्टिसिपेशन होगा उससे बेनिफिट क्या होगा। ठीक है, तो जो इन स्पेस अभी बनाया जा रहा है उसका क्या, वो क्या करेगा, it will act as single point interface between ISRO and the everyone who wants to participate in space related activities or use India's space resources. ये जो है यूँ समझ लीजिए कि ये इसरो की एक ऑफिस है। अगर कोई पार्टिसिपेट करना चाहता है, कोई प्राइवेट पार्टी पार्टिसिपेट करना चाहता है या फिर कोई उसका रिसोर्स यूज करना चाहता है इसरो का, तो वो कहाँ पे कांटेक्ट करेगा, इन स्पेस में कांटेक्ट करेगा। मतलब ये कि ये फ्रंट जो इंटरफेस है इसरो का, वो फ्रंट इंटरफेस कौन सा है, इन स्पेस है। अब देखिए, जैसे इसमें अगर आपको ये चीज़ देखना है कि स्पेस रिलेटेड एक्टिविटीज़, ये तो आपको समझ में आ रहा है कि मान लीजिए कुछ कोई सैटेलाइट्स बनाना है, रॉकेट बनाना है, ये सब सारी चीज़ें बनाना है, तो ये तो एक्टिविटीज़ हो गई। लेकिन यूज इंडियाज स्पेस रिसोर्सेज, कोई भी प्राइवेट कंपनी जो स्पेस रिसोर्सेज है उसको कैसे यूज कर सकता है, इसको समझने के लिए आप आ, आ, आसान भाषा में इस तरह से समझ सकते हैं कि बहुत सारी कोचिंग इंस्टीट्यूट्स हैं जो कि अपना लाइव क्लासेस चलाते हैं, यूट्यूब पे नहीं, उनका अपना अलग सिस्टम है जो कि सैटेलाइट के माध्यम से, से चलाते हैं। तो वो क्या करते हैं कि जो इसरो है उनसे क्या कर, अपना एक कोलेबोरेशन है उनका, उनसे एक इस तरह से समझ लीजिए कि एक एग्रीमेंट है, कॉन्ट्रैक्ट है, और इसरो उनको वो सब सारी फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करवाती है। या फिर कोई प्राइवेट अगर न्यूज़ चैनल है वो भी अपना सैटेलाइट बेस्ड अगर कुछ काम करना चाहती है तो वो क्या करती है, जो स्पेस रिसोर्सेज हैं इसरो के वो सब यूज करती है। ओके, <clears throat> तो जो पहला काम है उसका ये है कि सिंगल पॉइंट इंटरफेस है कि कोई भी किसी भी तरह का काम है आप अगर इसरो से करवाना चाहते हैं तो आप यहाँ से यहाँ पे जाके संपर्क कीजिए। उसके बाद it will also hand hold, promote and guide the private industries in space activities through encouraging policies and friendly regulatory environment. मतलब कि ये वो सारे काम करेगी जिससे जो है प्राइवेट पार्टिसिपेशन को प्रमोट किया जा सके। उसके बाद जो national Indian National Space Promotion Board है उसका क्या काम है कि it would be set up to strengthen the department of space for the promotion of private space entrepreneurs or the non government space entrepreneurs. Obviously वही सब सारी चीज़ें हैं कि प्राइवेट प्लेयर्स को ये भी प्रमोट करेगा। अभी जो है ऐसे सिचुएशन में इसरो का क्या रोल होगा, ठीक है। अब जो है जब प्राइवेट कंपनीज को हम इन्वॉल्व करेंगे, प्राइवेट प्लेयर्स को हम इन्वॉल्व करेंगे, तो जो अदर एक्टिविटीज़ हैं उन सब एक्टिविटीज़ को क्या कर दिया जाएगा, प्राइवेट लोगों को दे दिया जाएगा। और जो इसरो होगा वो उसका जो मेन पर्पज होगा वो क्या होगा कि जो बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स होंगे उसके लिए वो काम करेगा, लाइक रिसर्च एंड डेवलपमेंट का काम करेगी, प्लेनेटरी एक्सप्लोरेशन करेगी, ठीक है, strategic use of space while freeing itself from the ancillary and routine work which could easily done by the private industries. ऐसे सारे काम को वो छोड़ देगी जो कि बहुत ही आसानी से प्राइवेट सेक्टर कर सकती है। और ये अपना फोकस जो high tech high tech end जो भी एक्टिविटीज़ हैं ये अपना फोकस उस पर रखेगी। उसके बाद ये कहा जा रहा है कि ये जो मॉडल होगा ये डिमांड ड्रिवन होगा, मतलब by the support of New Space India Limited it would endeavour to reorient space activities from supply driven model to a demand driven one, thereby ensuring optimum utilization of nation's space assets. इसका मतलब क्या हुआ कि अभी तक का जो स्पेस का हमारा ऑब्जेक्टिव रहा है कि हम एक सप्लायर के रूप में थे, लेकिन अभी जो हमारा स्पेस का सेक्टर है उसको हम इस तरह से बनाना चाह रहे हैं कि अगर कोई उसका डिमांड करता है, कोई किसी सर्विस की डिमांड करता है तो हम उसको डिमांड के रूप में, डिमांड के अकॉर्डिंग ही उसको सप्लाई करेंगे, ठीक है। The main objective of N S I N S I L is to scale up industry participation in Indian space programme in comparison to in space which gives emphasis on the participation of the private sector. मतलब कुल मिला के जो मेन ऑब्जेक्टिव है इसका वो यही है कि प्राइवेट सेक्टर को हम कितने ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ा सकेंगे। ओके, तो उम्मीद है कि ये आपको समझ में आ गया होगा। अभी देख लेते हैं कि इसका सिग्निफिकेंस क्या होगा कि अगर प्राइवेट, देखिए यही मेन मुद्दा है, क्वेश्चन जो पूछा जा सकता है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, जो मेन मुद्दा है हमारा वो यही है कि जो सिग्निफिकेंस है अगर प्राइवेट प्लेयर्स आएंगे तो उसका सिग्निफिकेंस क्या होगा।
ठीक है, या फिर जो इन स्पेस बनाया जा रहा है या फिर जो जितनी बॉडीज़ बनाई जा रही हैं उसका क्या सिग्निफिकेंस होगा। तो सिग्निफिकेंस में सबसे पहले देखिए level playing field for the private companies. In space will provide a level playing field for the private companies to use Indian space infrastructure, मतलब कोई भेदभाव नहीं करेगा, ठीक है। फिर उसके बाद research and development, these reforms will allow ISRO to focus more on new technologies, exploration missions and the human space flight program. जैसा कि हमने देखा कि छोटे छोटे एक्टिविटीज़ जो एंसिलरी एक्टिविटीज़ है वो प्राइवेट कंपनी को दे दिया जाएगा और जो इसरो होगा उसका मेन फोकस क्या हो जाएगा, जो बड़े काम होते हैं उसके लिए हो जाएगा, ठीक है। Some of the planetary exploration mission will also be opened up to private sector through an announcement of opportunity mechanism. बाद में इसरो कह सकती है कि ठीक है, आप एक्सप्लोरेशन प्रोग्राम में भी प्राइवेट सेक्टर कंपनी जो भी है वो भाग लेना चाहती हैं तो भाग ले सकती हैं, ठीक है। अनाउंसमेंट अपॉर्चुनिटी एक मैकेनिज्म है होता है जिसके तहत उनको जो है मौका दिया जाएगा। उसके बाद fruitful dissemination of space technologies, allowing industries and other uh, like student, teacher, researcher, academic bodies greater access to space assets to lead to a much better utilization of space resources. अगर स्पेस रिसोर्सेज को हम ओपन कर देंगे कि जो भी इसको यूज करना चाहता है वो यूज करेगा, तो जो उनका टेक्नोलॉजी है उसका डिसेमिनेशन मतलब विस्तार बहुत तेज़ी से होगा। उसके बाद socio economic use of space assets, obviously ये सोशियो इकोनॉमिक वाला फैक्टर तो रहेगा ही। फिर उसके बाद ग्लोबल टेक्नोलॉजी पावर हाउस, अगर हम प्राइवेट सेक्टर्स को इन्वॉल्व करेंगे तो जो हमारा स्पेस टेक्नोलॉजी है उसमें बहुत तेज़ी से विकास होगा और इस तरह से ग्लोबल लेवल पे एक पावर हाउस के रूप में भारत उभर के आएगा। तो इस तरह से हम देख सकते हैं कि जो प्राइवेट पार्टिसिपेशन है उसका क्या सिग्निफिकेंस है हमारे लिए स्पेस सेक्टर में, ठीक है। अगला जो हमारा टॉपिक है वो है एक्सिलरेट accelerate vigyan scheme, ठीक है। ये नई स्कीम है। जैसे कि देखिए बार बार आप लोग कहते हैं कि सर स्कीम्स के बारे में आप बताइए, तो आप current affairs की क्लास उठा के देख लीजिए, जितने भी current affairs की क्लासेस हुई हैं उसमें बहुत सारे, जब भी जहाँ पे भी जो मौका आया है वहाँ पे जो भी स्कीम्स रिलेवेंट हैं उस रिलेवेंट उस स्कीम के बारे में हम बात किए हैं, ठीक है। तो ऐसे में अलग से स्कीम्स को दे करके कोई बहुत विशेष फ़ायदा नहीं होगा आपको। मैं तो यही कहूँगा कि आप स्कीम से रिलेटेड जो आप टेंशन लेकर के घूम रहे हैं उसको छोड़ दीजिए, क्योंकि उससे कोई बहुत ज़्यादा फ़ायदा नहीं होने वाला है। जो भी हाईलाइटेड स्कीम्स हैं उसको हम current affairs की क्लास में हम यूज कर चुके हैं, उसको हम डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। अब जो ये स्कीम है इसका आ, जो कंटेक्स्ट है वो क्या है। Recently the science and engineering research board मतलब SERB has launched a scheme called accelerate accelerate Vigyan to strengthen scientific research mechanism in the country. देखिए इस टॉपिक को पढ़ने से पहले छोटा सा बैकग्राउंड आपको बता देता हूँ, फिर आपको ये पूरी टॉपिक समझ में आ जाएगी बहुत आसानी से। देखिए अपने यहाँ क्या है कि जो रिसर्च एंड डेवलपमेंट का एनवायरनमेंट है, मतलब कि जो स्टूडेंट्स, देखिए क्या है कि स्टूडेंट्स ज़्यादातर क्या पीएचडी के लिए बहुत कम लोग जाते हैं, या फिर पीएचडी के लिए जाते भी हैं तो उनके लिए उतनी ज़्यादा फैसिलिटीज़ नहीं है कि वो अपने रिसर्च करें, एक्सपेरिमेंट करें।
कुछ ऐसा इनोवेशन करें और गवर्नमेंट उसको बढ़ावा भी दे और आगे चल करके उनको फ़ायदा हो, इनोवेटर के रूप में फ़ायदा हो, पेटेंट लॉ के रूप में उनको फ़ायदा हो। तो ये सब जो आ, हमारे यहाँ फैसिलिटीज़ हैं वो काफ़ी कम है। तो जो ये accelerate vigyan scheme है ये इसी चीज़ को बढ़ावा देने की बात कह रहा है कि जितने भी रिसर्च स्कॉलर्स हैं, जितने भी साइंटिस्ट हैं, उनको ये फैसिलिटी प्रोवाइड करवाएगा, फैसिलिटी प्रोवाइड करवाने का एक माध्यम बताएगा, गाइड करेगा उनको, ताकि उनका जो एक्सपेरिमेंट है, जो इनोवेशन है वो प्रॉपर तरीके से हो सके और उससे उनको लाभ भी मिल सके। तो ये जो स्कीम है इसका पूरा कंटेक्स्ट यही है। अभी हम इसको जो आपका टेक्स्ट है टेक्स्ट के रूप में देख लेते हैं। इसका ऑब्जेक्टिव है to give more thrust on encouraging high end scientific research and preparing scientific man power. ठीक है, जितना ज़्यादा रिसर्च होगा, जितना ज़्यादा एक्सपेरिमेंट होगा, उनको मौका मिलेगा डिमॉन्स्ट्रेशन के लिए, दिखाने के लिए, तो उनके अंदर आत्मविश्वास बढ़ेगा और ऐसे में उनका जो स्किल डेवलपमेंट होगा वो अलग से होगा। तो इससे क्या होगा, जो अल्टीमेट रिजल्ट होगा वो हमारे यहाँ साइंटिफिक मैन पावर का विकास होगा। ठीक है, which can lead to careers in research and knowledge based economy. Okay, मतलब ये कि अभी तक जो रिसर्च के क्षेत्र में लोग कम अट्रैक्टिव हो रहे थे, कम अट्रैक्ट हो रहे थे, कम जाना चाह रहे थे, करियर के रूप में उसको कम चुनना चाह रहे थे, अभी जो है इस स्कीम के तहत उसको एक करियर ऑप्शन के रूप में विकास कर विकसित करने की बात कही जा रही है। अब इसका विजन क्या है, to expand the research base with three broad goals. मतलब ये कि तीन ब्रॉड गोल्स हैं। पहला ये कि consolidation or aggregation of all scientific scientific programs, मतलब जो भी साइंटिफिक प्रोग्राम्स चल रहे हैं उनको कंसोलिडेट करके एक जगह पे एक तरह से विकास किया जाएगा। उसके बाद initiating high end oriented workshop, workshop जब तक नहीं मिलेगा उनको तब तक वो अपने जो भी इनोवेशन है, जो भी रिसर्च है उसको डिमॉन्स्ट्रेट नहीं कर पाएंगे। तो जो ये स्कीम है उसका एक गोल ये भी है कि उनको एक वर्क प्लेस जो है प्रोवाइड करवाया जाएगा। उसके बाद creating opportunities for the research inter internship, अगर कोई रिसर्च में इंटर्नशिप करना चाहता है तो उसको भी बढ़ावा देने के लिए, उसको भी फैसिलिटी देने के लिए ये स्कीम का जो विजन है, जो गोल है, वो भी एक इसका गोल है। अगर इसमें हम कंपोनेंट्स की बात करें तो जो पहला कंपोनेंट है वो है अभ्यास। ठीक है, अभ्यास का मतलब कि होता है कि एक्सपेरिमेंट, आप जो है अपना जो भी एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं उसको अभ्यास करिए, उसका आप डिमॉन्स्ट्रेशन करिए, उसको यूज करिए, ठीक है, एक्सपेरिमेंट कीजिए, ये सब सारी चीज़ें हैं। अब जो है it is, अगर इसको हम टेक्स्ट के रूप में देखें तो it is an attempt to boost the research and development in the country, enabling and grooming potential of P H D or P G or P H D students by means of developing their research skill in selected areas across the different disciplines or fields। ठीक है, मतलब ये कि उनको फैसिलिटीज प्रोवाइड करवाई जाएगी। और अभ्यास जो प्रोग्राम है इसके दो कंपोनेंट्स हैं। एक पहला कंपोनेंट है हाई एंड वर्कशॉप, मतलब कि कार्यशाला, उनको कार्यशाला दिया जाएगा कि वो अपने एक्सपेरिमेंट कर सकें, और उसके साथ साथ उनको कुछ इंटर्नशिप मतलब कि वृत्ति वृत्तिका भी दी जाएगी, मतलब उनको कुछ पैसा भी दिया जाएगा ताकि उनके रिसर्च में कोई बाधा ना उत्पन्न हो। ठीक है, this is specially important for those researchers who have limited opportunities, access to facilities and the infrastructure, ये उनके लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा जिनके पास जो फैसिलिटीज़ है उसकी कम अपॉर्चुनिटीज़ है, कम पहुंच है, जो इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए होता है उसकी आ, उनके पास कम पहुंच है, तो उनके लिए ये काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। उसके बाद जो इसमें अगला कंपोनेंट है वो है सम्मोहन का, और सम्मोहन में जो दो कंपोनेंट है वो है एक संयोजिका और एक दूसरा है संगोष्ठी। संगोष्ठी का मतलब होता है सेमिनार, संयोजिका का मतलब होता है कि ये एक ओपन एंड प्रोग्राम होगा कि जहाँ पे संयोजन किया जाएगा, एक दूसरे के साथ कोलेबरेट करने की बात की जाएगी, कोलेबरेशन में काम करने की बात की जाएगी। ठीक है, तो ये तो बेसिक हो गया कि इसके क्या कंपोनेंट्स हैं, क्या सारी चीज़ें हैं। आगे बढ़ते हैं, इसका जो सिग्निफिकेंस है उसके बारे में हम देखते हैं। तो देखिए सिग्निफिकेंस में क्या हो सकता है, एक तो देखिए कैपेसिटी बिल्डिंग होगी, दूसरा सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ेगी। इससे ज़्यादा इसमें जो सिग्निफिकेंस है आप अपने आप पॉइंट्स जनरेट करके लिख सकते हैं, बहुत ज़्यादा इसमें रॉकेट साइंस नहीं है। वे फॉरवर्ड के रूप में आप इसमें क्या लिख सकते हैं, ठीक है, it will work in mission mode, mission mode में काम करना चाहिए, particularly with respect to its component dealing with the consolidation and aggregation of all major scientific events in the country. ये मिशन मोड पे काम करना चाहिए। उसके साथ साथ it will also initiate mechanism of monitoring, training and hands on workshop on the national scale, मतलब कि मॉनिटरिंग करना ज़रूरी है, अदरवाइज देखिए हर क्षेत्र में फ्रॉड होता है, फर्जी मार्कशीट, फर्जी सर्टिफिकेट बनेंगे, तो ऐसे में मॉनिटरिंग ट्रेनिंग भी करना बहुत ज़रूरी है। तो ये आप एक वे फॉरवर्ड के रूप में ये सब सारी चीज़ें लिख सकते हैं। ठीक है, तो ये बात हो गई हमारा जो accelerate vigyan scheme है उसके बारे में। अभी जो अगला टॉपिक है वो है लो कॉस्ट कैपेसिटर। कैपेसिटर का सिंपल सा मतलब होता है कि बैटरी, आसान भाषा में समझ लीजिए। एक ये नई बैटरी डेवलप करने की बात की गई है जो कि ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग है, लो कॉस्ट है, एनवायरनमेंट फ्रेंडली है। ठीक है, ये सब सारी चीज़ें हैं, उसी के कंटेक्स्ट में ये टॉपिक है। तो जो इसका कंटेक्स्ट है, recently scientist at the International Advance Research Centre for Power Metallurgy and the New Materials have developed a simple, low cost, environment friendly and sustainable supercapacitor device. ठीक है, super capacitor capacitor device is a next generation energy storage device, they are also known as ultra capacitors. ठीक है, it has the significant advantage such as high power density, इनकी डेंसिटी काफ़ी ज़्यादा है, लॉन्ग ड्यूरेबिलिटी है, अल्ट्रा फास्ट चार्जिंग कैरेक्टरिस्टिक्स है। ठीक है, compare to the conventional lithium ion batteries, जो अभी तक हम बैटरीज यूज करते हैं, एल आई बैटरीज यूज करते हैं, उनके कंपेरिजन में ये ज़्यादा ड्यूरेबल हैं, इनकी पावर डेंसिटी ज़्यादा है और ये जल्दी चार्ज हो जाते हैं। ठीक है, इसमें जो मेन कंपोनेंट्स हैं वो है electrodes, electrolytes, separator and current collector. ये सब बेसिक है बैटरी, आप बचपन से पढ़ रहे होंगे कि बैटरी में क्या क्या होता है, तो ये सब उसके कंपोनेंट्स होते हैं। ठीक है, अब इसमें जो नीचे यहाँ पे दिया हुआ है इन सब चीज़ों का डेफिनेशन दिया हुआ है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, अगर आपको लगता है कि पढ़ना चाहिए, जानना चाहिए तो आप यहाँ से देख सकते हैं। ठीक है, अभी हम देखते हैं कि जो ये बैटरी बनी बनाई गई है इसका जो बेनिफिट है, बेनिफिट क्या होगा। सबसे पहले तो ये practical implementation, potential practical implementation के लिए ये बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड करवाता है। तो एक तो सबसे बड़ा बेनिफिट ये हो गया। उसके बाद it exhibited maximum capacitance, good durability, high efficiency, ठीक है, ये सब सारी चीज़ें हम पहले से ही देख चुके हैं। उसके बाद when integrated with a solar cell, if these capacitors are integrated with the solar cell, the supercapacitor will become low cost, eco friendly, efficient and self powering device. इसके बारे में भी हम पीछे देख लिए। उसके बाद इसकी लॉन्ग लाइफ साइकिल है, मेंटेनेंस फ्री पावर सप्लाई के लिए ये जो है उपयुक्त होगा। क्यों? क्योंकि अगर लॉन्ग लाइफ साइकिल होगी तो बार बार जो मेंटेनेंस करना पड़ता है वो मेंटेनेंस करने की आवश्यकता नहीं होगी। ओके, कंक्लूजन के रूप में लिख सकते हैं कि the development is an excellent example of creative science for sustainable green process embedding principle of waste to health, waste to wealth program. ठीक है, तो ये आप इस तरह से कंक्लूजन के रूप में आप इसको लिख सकते हैं। उम्मीद है कि ये आप बहुत छोटा सा टॉपिक था, ये आपको समझ में आ गया होगा। ओके, अगला जो हमारा टॉपिक है वो है risk of interplanetary contamination on Mars. ये भी बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक है कि अभी तक हम पोल्यूशन के रूप में देख रहे थे कि पोल्यूशन हमारे अर्थ सरफेस पे ही है, ठीक है, कंटामिनेशन हमारे अर्थ पे है, लेकिन अभी जो है हम इस बात को लेकर भी चिंतित हैं कि जो हमारा अदर प्लैनेट्स हैं उस पर भी कंटामिनेशन कंटामिनेशन हो रहा है, तो हम कुछ ऐसा प्रोग्राम करें, ऐसा काम करें कि जो उनका कंटामिनेशन है उसको रोका जा सके। Okay, interplanetary contamination refers to biological contamination of planetary body by space probe or spacecraft, either deliberate or unintentional. देखिए, पहले तो कंटेक्स्ट देख लेते हैं कि astrobiologist have express concern about the possible interplanetary contamination on Mars as ambitious space missions are proliferating the space along with advances in the commercial flights. Context ये है कि आज के समय में जो मार्स पे फ्लाइट्स हो रही हैं, मार्स में जो मिशन हो रहा है वो बहुत तेज़ी से हो रहा है। जैसा कि अभी आप देख सकते हैं कि यू ए ई का एक मिशन जा रहा है जिसको होप बोला गया, चाइना का एक मिशन था वो भी लॉन्च हुआ। उसके अलावा भी जो आ, मार्स मिशन है वो बहुत सारी कंट्रीज लॉन्च कर चुकी लॉन्च कर चुकी हैं ऑलरेडी या फिर लॉन्च कर रही है। तो ऐसे में कंटामिनेशन होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। interplanetary contamination का मतलब ये है कि मान लीजिए कोई स्पेसक्राफ्ट कोई चीज़ जो है लैंड कर रही है मार्स पे, सपोज that कि वो अपने साथ कोई ऐसा बैक्टीरिया, कोई फंजाई, वायरस लेके गया और वहाँ पे ड्रॉप कर दिया, तो ऐसे में क्या होगा कि वहाँ पे जो आउटसाइड मतलब कि अर्थ के जो बायोलॉजिकल एलिमेंट्स होंगे वो वहाँ पे जा कर के ग्रो करने लगेंगे, ग्रो करेंगे तो वहाँ का जो बायोलॉजिकल इन्वायरमेंट होगा उसमें चेंजेज आ जाएंगे। इसी को हम interplanetary contamination बोलते हैं। ओके, अब देखिए यहाँ पे कंटेक्स्ट है कि यू एस ए ने अभी तक कितने लॉन्च कर दिए हैं, इंडिया ने कितने लॉन्च कर दिए हैं, ये चाइना ने कितने लॉन्च कर दिए हैं, तो ये सब सारी चीज़ें आप पढ़ सकते हैं। देखिए जैसे चाइना का है, उसके बाद यू ए ई का है होप, उसके बाद यू एस ए का है, ठीक है, दस सक्सेसफुल मिशन अभी तक यू एस ए का हो गया है। तो ये पूरा कुल मिला के एक हिस्ट्री टाइप का है, तो आप अगर यहाँ पे पढ़ना चाहते हैं तो हिस्ट्री यहाँ पे पढ़ सकते हैं। ओके, अब आगे हम देखते हैं कि जो इंटरप्लेनेटरी आपका कंटामिनेशन होता है दोस्तों, ये दो तरह का होता है। पहला होता है कि फॉरवर्ड कंटामिनेशन। फॉरवर्ड कंटामिनेशन का मतलब ये हुआ कि अर्थ सरफेस से कोई माइक्रोब्स ले जा करके दूसरे प्लेनेट पे छोड़ दिया जाए और वहाँ पे जो है उसका डेवलपमेंट हो, ये तो हो गया फॉरवर्ड कंटामिनेशन। उसके अलावा दूसरा है बैकवर्ड कंटामिनेशन, मतलब कि अब वहाँ से अगर कोई सैंपल वगैरह भेजा जा रहा है तो ये भी बहुत ज़्यादा चांसेज हैं कि वहाँ का जो बायोलॉजिकल एलिमेंट है, बायोलॉजिकल माइक्रोब्स हैं, वो क्या हो सकते हैं कि अर्थ सरफेस पे आ सकते हैं। मतलब ये कि इसमें जो है दो तरफा कंटामिनेशन हो रहा है। एक तो ये कि अर्थ सरफेस के माइक्रोब्स अदर प्लैनेट्स पे जा करके वहाँ का जो बायोलॉजिकल स्ट्रक्चर है उसको डिस्टर्ब कर सकते हैं। उसके साथ साथ जो अदर प्लैनेट पे माइक्रोब्स हैं वो अगर अर्थ पे आएंगे तो अर्थ का जो बायोलॉजिकल स्ट्रक्चर होगा उसको डिस्टर्ब कर सकते हैं। ठीक है, तो इस तरह से हम देख सकते हैं कि जो कंटामिनेशन है, interplanetary contamination है, वो दो तरह का होता है। अभी हम देखते हैं कि जो प्रोटेक्शन मेजर्स लिए गए हैं अभी तक प्रोटेक्ट करने के लिए क्या क्या काम किया गया है, तो उसमें सबसे पहला यही है कि यूनाइटेड नेशन का ओपन स्पेस ट्रीटी है नाइनटीन सिक्सटी सेवन का। ये क्या करता है कि it serves as a defence mechanism against the militarization of space and also requires nations to worry about the contamination risk. पहले पहली बात तो ये करता है कि स्पेस को मिलिटराइज करने से ये रोकता है कि किसी भी कंडीशन में कोई भी कंट्री स्पेस को मिलिटराइज नहीं करेगा। उसके साथ साथ ये उसकी भी बात करता है कि जो कंटामिनेशन रिस्क है, सारे देश ऐसे मेजर्स उठाएंगे, ऐसे स्टेप्स उठाएंगे ताकि कंटामिनेशन को कम किया जा सके। ठीक है, It's one hundred ten state parties including the U S A, Russia and China, मतलब एक सौ दस पार्टीज हैं इसमें। To ensure compliance with the treaty, the committee on space lays down a planetary protection policy. एक प्लेनेटरी प्रोटेक्शन पॉलिसी भी बनाई गई है that that aims to limit the number of microbes sent to other planet as well as ensuring that alien life does not cause havoc on the earth. ठीक है, देखिए कभी कभी क्या होता है कि हम बहुत सारे माइक्रोब्स को हम डेलिबरेटली लेके जाते हैं वहाँ पे एक्सपेरिमेंट करने के लिए। तो ये जो ट्रीटी है ये ये कहती है, लिमिट करती है कि आप जो है कितने माइक्रोब्स या कितने एलिमेंट्स, इस तरह के बायोलॉजिकल एलिमेंट्स आप स्पेस में ले जा सकते हैं। और उसके साथ साथ ये ये भी कहता है कि ऐसे स्टेप्स, ऐसे रेगुलेशंस देता है, बनाता है कि जो एलियन लाइफ है, जो वहाँ पे लाइफ है, वो धरती पे या अर्थ पे ना आने पाए। ठीक है, अगर हम इस पॉलिसी का इम्पैक्ट देखें, देखिए दोस्तों ये सब सारी जो चीज़ें मैं बता रहा हूँ इसको आपको एक ही पैराग्राफ में लिखना है और बहुत ही शॉर्ट में करके लिखना है, जितना शॉर्ट आप कर सकते हैं। Okay, the guidelines have had the far reaching implication on human spacecraft design, मतलब कि जो स्पेसक्राफ्ट है उसकी डिजाइन भी इस पॉलिसी के अकॉर्डिंग बनाया जाता है। उसके साथ साथ जो ऑपरेशनल प्रोसीजर्स होते हैं वो भी इस तरह से रखे जाते हैं कि इस ट्रीटी का वायलेशन ना हो। ओके, उसके बाद ओवरऑल मिशन स्ट्रक्चर जो होता है वो इस आउटर स्पेस ट्रीटी के अकॉर्डिंग ही होता है ताकि कोई भी खतरा, कोई भी डेंजर ना हो पाए। ओके।
इसके अलावा एक फैक्ट ये है कि both the NASA and European Space Agency also has appointed a planetary protection officer. उनके रिस्पेक्टिव कंट्रीज में एक प्लेनेटरी प्रोटेक्शन ऑफिसर्स की भी नियुक्ति की गई है। ठीक है, तो ये तो बात हो गई कि कंटामिनेशन कितने टाइप के होते हैं, कंटामिनेशन के बारे में, इंटर इंटर प्लेनेटरी कंटामिनेशन के बारे में। अभी कंटामिनेशन को रोकने के लिए सॉल्यूशंस, पॉसिबल सॉल्यूशंस क्या हो सकते हैं उसके बारे में अगर हम देख लें, एक तो ये कि स्पेसक्राफ्ट स्टेरिलाइजेशन, फ्लाइट का मतलब कि होने से पहले, भेजने से पहले उसको पूरी तरह से स्टरलाइज कर दिया जाए ताकि जो भी संभावना है वहाँ पे उसके साथ माइक्रोब्स के जाने की वो ख़त्म हो जाए। उसके साथ कंटेनमेंट, दूसरा जो सोल्यूशन है वो है कंटेनमेंट का। कंटेनमेंट देखिए क्या है कि अगर हम स्पेस फ्लाइट्स को, स्पेस क्राफ्ट्स को जब हम भेज रहे हैं तो उसको स्टरलाइज हम कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन जब स्पेसक्राफ्ट वापस आता है तो उसको स्टरलाइज नहीं कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि उसके साथ बहुत सारे सैंपल्स होते हैं। अगर हम उसको स्टरलाइज करेंगे तो जो उनके साथ आया हुआ सैंपल है वो उसमें डिफेक्ट आ जाएगा, वो ख़राब हो सकता है। तो ऐसे में जो कंटामिनेशन है उसको रोकने का सबसे आसान तरीका, सबसे बेहतर तरीका यही है कि उसको कंटेनमेंट में रखा जाए, मतलब कि कुछ दिन के लिए उसको कंटेन करके रखा जाए ताकि जो उनके माइक्रोब्स हैं वो उनकी डेथ हो जाए। उसके बाद हम जो भी सैंपल है उसको हम बाहर निकाल करके उसका एक्सपेरिमेंट करें। ठीक है, ये सब बातें हो गई सोल्यूशन की। अगर वे फॉरवर्ड के रूप में आप लिखना चाहते हैं, कंक्लूजन के रूप में, In the present times, nation have been fighting a race to get a strategic edge and the compromising the ethical aspects of the space technology. Therefore, it is important to acknowledge that space may not become purely a military domain due to weaponization of the space. एक तो ये कि मिलिटराइजेशन को आप मना करिए अपने कंक्लूजन में कि जो मिलिटराइजेशन है वो नहीं होना चाहिए। उसके बाद space must be used only for the peaceful purposes and any violation of outer space treaty must not be tolerated. ठीक है, ये सब आपका जो वे फॉरवर्ड है उस तरह से आप इसको लिख सकते हैं। ठीक है, अगला जो हमारा टॉपिक है वो है use of winter diesel in Ladakh. देखिए winter diesel क्या होता है, इसका सिग्निफिकेंस क्या है, टॉपिक यही है। कंटेक्स्ट ये है कि अभी लद्दाख में जो है winter diesel को यूज करने का एक जो है प्रपोजल, मतलब कि इस तरह से समझ लीजिए कि अलाउ किया गया है। Recently Indian Oil Corporation has sought approval from the Directorate General of Quality Assurance for the use of winter diesel by the armed forces for the operations in the high altitude area such as Ladakh. देखिए हाई एल्टीट्यूड एरियाज में क्या होता है कि टेम्परेचर बहुत कम होता है और जो रेगुलर डीजल होता है उसका यूज वहाँ पे नहीं हो पाता है क्योंकि इसकी विस्कोसिटी काफ़ी ज़्यादा होती है, तो उसका जो बर्निंग पॉइंट होता है वो काफ़ी बढ़ जाता है। ऐसे में वो बढ़ बर्न नहीं कर पाते हैं जो फ्यूल होते हैं, तो जो ऑपरेशन होता है वो प्रभावित होता है। ओके, The winter diesel was introduced as a technological solution by the I O C in uh, twenty nineteen in high altitude sectors like Ladakh, Kargil, Kaza, Keylong, which faces the problem of freezing of diesel in their vehicles in extreme weather conditions. आप इसको समझ ही रहे होंगे कि एक्सट्रीम वेदर कंडीशंस का मतलब अगर एक्सट्रीमली लो टेम्परेचर है, ऐसे में जो हमारा रेगुलर डीजल होता है वो फ्रीज कर जाता है, तो जो व्हीकल्स होते हैं वो चल नहीं पाते हैं। winter diesel क्या है? It is a specialised fuel specially for high altitude region and low temperature region such as Ladakh where ordinary diesel can become unusable. ये जो आपका winter diesel है ये स्पेशलाइज्ड डीजल है। अभी इसके स्पेसिफिक कैरेक्टर्स क्या होते हैं उसको हम देखेंगे। उसके पहले ये जान लीजिए कि ये जो बी एस सिक्स ग्रेड के जितने भी नॉर्म्स होते हैं, winter diesel सारे नॉर्म्स को पूरा करता है। तो ऐसे में इसका यूज करना या इसको इसके यूज को अलाउ करना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। अब इसमें जो इसके कैरेक्टरिस्टिक्स हैं उसको हम देख लेते हैं कि जो winter diesel है वो लो विस्कोसिटी है, उसकी विस्कोसिटी कम होगी तो वो जो है हमेशा फ्लूइड कंडीशन में रहेगा किसी भी टेम्परेचर पे। हालांकि किसी भी टेम्परेचर पे नहीं, एक सर्टेन टेम्परेचर होगा जिसके नीचे जाने के बाद वो वापस से उसकी विस्कोसिटी बढ़ जाएगी और उस उस पॉइंट को क्या बोलते हैं, लो पोर पॉइंट। ये पॉइंट ऐसा होता है कि इसके नीचे जब अगर टेम्परेचर जाएगा तो भी तभी जो है उसका वो जो लिक्विडिटी होती है, जो फ्लू फ्लूइड कैरेक्टरिस्टिक्स होता है वो लूज करेगा, ठीक है। तो जो winter diesel है उसका जो पोर पॉइंट है वो काफ़ी लो है, कितना है, minus thirty degree Celsius, minus thirty degree Celsius तक ये जो है लिक्विड कंडीशन में रह सकता है। उसके बाद हायर सीटेन रेटिंग है। ये क्या होता है कि indicator of the combustion speed of the diesel and compression needed for the ignition. जो सीनेट रेटिंग होती है, अगर रेटिंग कम है तो इसका मतलब कि जो कंबसन उसका कैपेसिटी है, कंबसन कम होगा, जो इग्निशन के लिए कंबसन चाहिए होता है, कंप्रेशन चाहिए होता है, वो कंप्रेशन नहीं हो पाएगा, ठीक है। लेकिन जो winter diesel है इसकी सीटेन रेटिंग काफ़ी अच्छी है, मतलब ये कि ये कंबसिबल भी है, अच्छे स्पीड पे, अच्छे टाइमिंग पे ये एफिशिएंटली जो है कंबसन इसमें हो सकता है। उसके बाद लो सल्फर सल्फर कंटेंट है इसमें। सल्फर कंटेंट कम होने की वजह से क्या फ़ायदा होगा कि जो मशीन में देखते हैं कि आप कार्बन जम जाता है या केमिकल्स जम जाते हैं, अगर लो सल्फर कंटेंट होगा तो वो जो है नहीं होगा, जो भी मशीन होगा वो स्मूथली फंक्शन करेगा, जो भी उसके इक्विपमेंट्स हैं, जो भी पार्ट्स हैं इंजन के, वो अच्छे से स्मूथली फंक्शन करेंगे। अब अगर हम winter diesel का सिग्निफिकेंस की बात करें तो सिग्निफिकेंस में आप देख ही सकते हैं कि बॉर्डर टेंशन चल रहा है लद्दाख में, तो ऐसे में वहाँ पे जो मिलिट्री इक्विपमेंट्स हैं, जो व्हीकल्स हैं, उनको चलाने की ज़रूरत है। तो ऐसे में वीडल जो winter diesel है ये हमारे लिए काफ़ी महत्व का होगा। उसके बाद बूस्ट टू लोकल इकोनॉमी, कैसे? Supply of the specific fuel to Ladakh would reduce the hardship faced by the local people for transportation and mobility during the winter month, therefore facilitate the local economy economy and the tourism. देखिए ये जब winter diesel वहाँ पे यूज होगा तो कोई ज़रूरी नहीं है कि इसका यूज केवल आर्मी ही करेगा, वहाँ के जो प्राइवेट व्हीकल्स हैं, जो सिविलियन व्हीकल्स हैं, उनमें भी यूज होगा। जब उनमें यूज होगा तो जो उनकी इकोनॉमिक एक्टिविटी विंटर सीजन में रुक जाती है वो स्मूथली चलने लगेगी। तो इससे क्या होगा, जो लोकल इकोनॉमी होगी वो भी बूस्ट होगी। उसके बाद curb in the air pollution. Before the launch of winter diesel, consumers in such areas are were using kerosene to dilute the diesel to make it usable, which leads to more air pollution. इसके पहले जो डीजल था उसमें उसको डाइल्यूट करने के लिए उसमें केरोसिन डाला जाता था। इससे क्या होता था कि जो एयर पोल्यूशन की प्रॉब्लम है वो बढ़ती थी। ऐसे में now use of winter diesel would replace the use of kerosene, therefore helping the reduce reduction of the air pollution. तो ये बात पूरी आपको जो है winter diesel के रूप में ये सब सारी चीज़ें अगर पूछता है तो आप लिख सकते हैं। तो आज का ये दोस्तों हमारा लास्ट टॉपिक था। उम्मीद है कि जो भी चीज़ें थी वो आपको समझ में आ गई होंगी। अगला जो हमारा सेशन होगा वो कोरोना वायरस से रिलेटेड जितने भी करंट में डेवलपमेंट्स हुए हैं वो उसके ऊपर बेस्ड होंगे, और उसी में साइंस एंड टेक्नोलॉजी के भी कुछ पोर्शंस हमने छोड़ के रखे हैं, जैसे आई सी एम आर के बारे में बहुत ज़्यादा हाईलाइट है, तो कुछ ऑर्गेनाइजेशन और इंस्टीट्यूशन के बारे में भी हम पढ़ेंगे, और जो भी कोरोना वायरस से रिलेटेड टेक्नोलॉजीज़ हैं उसके बारे में हम पढ़ेंगे। तो वहाँ पे जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी के कुछ पोर्शन हैं वहाँ पे हम कवर कर लेंगे। आज का जो लेक्चर है हम यहीं पे कंक्लूड करते हैं। Thanks for watching, we will meet again in the next lecture.